परिचय।
अनुज, आओ तुम्हारे लिए कुछ कमीजें खरीदने चलते हैं। तुम्हारे कई कपड़े छोटे हो चुके हैं।
हाँ माँ, मैं भी आपसे वही कहने वाला था। चलो मॉल में स्थित दुकान पर चलते हैं। उस शाम माँ और अनुज दुकान पर जाते हैं। अनुज ने दो हज़ार पाँच सौ उनचास रुपए की दो कमीजें खरीदी। उसकी माँ ने कुछ किराने की वस्तुएँ खरीदी और दुकानदार ने उन्हें दो हज़ार तीन सौ पचास रुपए का बिल दिया। घर पर उन्होंने दोनों बिलों की राशियों की तुलना की। उसने कहा कि उसकी शर्ट की कीमत सभी किराने की वस्तुओं से अधिक है। बच्चों, वो ये बताने में कैसे सक्षम हुआ? जी हाँ, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि उसने बड़ी संख्याओं के बारे में सीख रखा था। आइए हम भी संख्याओं के बारे में और अधिक जानें। उद्देश्य। इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएँगे। संख्याओं की तुलना करना, बड़ी संख्याओं को लिखना, संख्यांकन की भारतीय और अंतर्राष्ट्रीय पद्धति को जानना, निकटतम संख्याओं का आकलन करना, संख्याओं के योगफल, व्यवकलन, गुणन का आकलन करना, कोष्ठकों के प्रयोग से सरलीकरण करना और रोमन संख्यांकन समझना। संख्याओं की तुलना। संख्याओं के समूह या संग्रह की परस्पर तुलना की जा सकती है। संख्याओं की तुलना करने पर हम कह सकते हैं कि कौन सा समूह बड़ा है। संख्याओं को सबसे छोटे से प्रारंभ कर सबसे बड़े तक व्यवस्थित करना आरोही क्रम कहलाता है। संख्याओं को सबसे बड़े से प्रारंभ कर सबसे छोटे तक व्यवस्थित करना अवरोही क्रम कहलाता है। यदि दो संख्याओं के अंकों की संख्या असमान होती है, तब अधिकतम अंकों वाली संख्या बड़ी होती है। यदि दो संख्याओं के अंकों की संख्या समान होती है, तब हमें प्रत्येक स्थान पर संख्याओं की तुलना करने की आवश्यकता होती है। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या बनाने के लिए इस संख्या में क्या जोड़ा जाना चाहिए? उत्तर है कि हमें एक जोड़ना चाहिए। आइए हम पता करते हैं।
नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे में एक जोड़ने पर हमें दस हज़ार प्राप्त होता है, जो कि पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या है। क्या आप छह अंकों की सबसे छोटी संख्या का अनुमान लगा सकते हैं? छह अंकों की सबसे छोटी संख्या एक लाख है। सबसे छोटी या सबसे बड़ी संख्या का रूप देने के लिए संख्या के अंकों को स्थानांतरित किया जा सकता है। आइए देखते हैं कैसे। बड़ी संख्याएँ लिखना। कभी-कभी संख्याएँ इतनी बड़ी होती हैं कि उन्हें समझना कठिन हो जाता है। तब संकेतन के प्रयोग द्वारा बड़ी संख्याओं को लिखने एवं पढ़ने में सहायता मिलती है। हमारी दशमलव संख्या पद्धति में एक अंक का मान संख्या में उसके स्थान या स्थिति पर निर्भर करता है। प्रत्येक स्थान का मान दाहिनी ओर से उसके स्थान का दस गुना होता है। करोड़ तक इसका विस्तार किया जा सकता है। चार्ट संख्याओं को लिखने एवं पढ़ने में सहायता करता है एवं इसे स्थानीय मान चार्ट कहा जाता है। संख्या पद्धति। संख्यांकन की भारतीय पद्धति में हम इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार एवं तत्पश्चात लाख और करोड़ का उपयोग करते हैं। चलिए करोड़ को दर्शाते हैं। हज़ार, लाख एवं करोड़ को दर्शाने के लिए कॉमा यानी अल्प विराम का उपयोग किया जाता है। प्रथम अल्प विराम सैकड़े के स्थान यानी दाएँ से तीसरे अंक के पश्चात आता है। ये हज़ार अंकित करता है। दूसरा अल्प विराम आगे के दो अंकों के पश्चात यानी दाएँ से पाँचवें अंक के पश्चात आता है। ये दस हजारवें स्थान के पश्चात आता है एवं लाख को दर्शाता है। तीसरा अल्प विराम आगे के अन्य दो अंकों के पश्चात यानी दाएँ से सातवां अंक के पश्चात आता है। ये दस लाख के पश्चात आता है। अंतर्राष्ट्रीय संख्यांकन पद्धति जिसका प्रयोग किया जा रहा है, उसमें हमारे पास इकाई, दहाई, सैकड़ा, हज़ार एवं तत्पश्चात मिलियन है। एक मिलियन एक हज़ार का हज़ार का होता है। अल्प विरामों का प्रयोग हज़ार एवं मिलियन को दर्शाने में किया जाता है। ये दाएँ से प्रत्येक तीसरे अंक के पश्चात आता है। प्रथम अल्प विराम हज़ार दर्शाता है एवं अगला अल्प विराम मिलियन को दर्शाता है। आइए कुछ बिंदुओं को देखते हैं।
एक करोड़ सौ लाख के बराबर होता है। एक मिलियन हज़ार के हज़ार के बराबर होता है। दस करोड़ सौ मिलियन के बराबर होता है। एक सौ हज़ार एक लाख के बराबर होता है। निकटतम संख्याओं तक आकलन। जैसे ही हम बड़ी संख्याओं पर आते हैं, उनकी गणना करना जटिल हो जाता है। जटिलता से बचने के लिए हम आकलन या सन्निकटन करते हैं। उदाहरण के लिए चार सौ छियानवे विद्यार्थियों वाले एक स्कूल में आप कह सकते हैं कि स्कूल में 500 विद्यार्थी हैं। निकटतम दहाई तक सन्निकट संख्या का तात्पर्य ये पता लगाने से है कि वो किस दहाई के निकटतम है। उदाहरण के लिए 23 का निकटतम सैकड़ा तक 20 के रूप में सन्निकटन कहते हैं। निकटतम सैकड़ा तक सन्निकट संख्या का तात्पर्य ये पता लगाने से है कि वो किस सैकड़ा के निकटतम है। उदाहरण के लिए 423 का निकटतम सैकड़ा तक 400 के रूप में सन्निकटन करते हैं। निकटतम हज़ार तक सन्निकट संख्या का तात्पर्य ये पता लगाने से है कि वो किस हज़ार के निकटतम है। उदाहरण के लिए अड़तीस सौ का निकटतम हज़ार तक चार हज़ार के रूप में सन्निकटन करते हैं। योगफल, व्यवकलन और गुणन का आकलन। निकटतम संख्या तक आकलन करके दो बड़ी संख्याओं के योगफल का आकलन करने में सहायता मिलती है। उदाहरण के लिए 4780 एवं 3325 को जोड़िए। 4780 का सन्निकटन बराबर अड़तालीस सौ है। 3325 का सन्निकटन 3000 है और दोनों का योगफल अठहत्तर सौ है। निकटतम संख्या तक आकलन करके दो बड़ी संख्याओं के व्यवकलन का आकलन करने में सहायता मिलती है। उदाहरण के लिए उनतीस हज़ार छह सौ चौसठ से बाईस हज़ार तीन सौ पैंतालीस को घटाइए। उनतीस हज़ार छह सौ चौसठ का सन्निकटन बराबर तीस हज़ार रुपये है। बाईस हज़ार तीन सौ पैंतालीस का सन्निकटन बराबर बीस हज़ार है और दोनों का अंतर दस हज़ार है।
निकटतम संख्या तक आकलन करके दो बड़ी संख्याओं के गुणनफल का आकलन करने में सहायता मिलती है। उदाहरण के लिए तैंतीस हज़ार चार सौ सड़सठ एवं आठ हज़ार आठ सौ अट्ठासी का गुणन देखिए। तैंतीस हज़ार चार सौ सड़सठ का सन्निकटन बराबर तैंतीस हज़ार है। आठ हज़ार आठ सौ अट्ठासी का सन्निकटन नौ हज़ार है। गुणन बराबर तैंतीस गुणा नौ छह शून्यों के साथ, जो कि उनतीस करोड़ सत्तर लाख होगा। कोष्ठकों के प्रयोग द्वारा सरलीकरण। निम्न प्रश्न पर विचार कीजिए। इस प्रश्न को दो तरीकों से हल किया जा सकता है। सही उत्तर कौन सा है? कोष्ठकों का प्रयोग हमें समस्याओं में उलझनों से बचाता है, जहाँ हमें एक से अधिक संख्या संक्रिया की आवश्यकता होती है। आइए देखते हैं कैसे। यदि स्क्रीन पर दिखाए प्रश्नानुसार प्रश्न दिया जाता है, तब इसकी गणना करना सरल होता है। हाँ, उत्तर सत्रह गुणे एक सौ नौ बराबर एक हज़ार आठ सौ तिरपन के रूप में होगा। चलिए आइए इसे सरल करते हैं। इसे इस तरह से हल किया जा सकता है। आठ गुणा कोष्ठक में सौ जमा आठ, जो कि कोष्ठक में आठ गुणा सौ जमा कोष्ठक में आठ गुणा आठ के बराबर होगा। आगे इसे हल करने पर हमें आठ सौ चौंसठ प्राप्त होगा। रोमन सांख्यांक। अभी तक हम सांख्यांक की हिंदू अरबी पद्धति का उपयोग करते रहे हैं। सांख्यांक को लिखने की एक और अन्य पद्धति रोमन पद्धति है। ये संख्याओं को लिखने की सबसे पुरानी पद्धतियों में से एक है, जो अभी भी अनेक स्थानों पर प्रचलित है। हिंदू अरबी सांख्यांक पद्धति के विपरीत रोमन सांख्यांक पद्धति में विभिन्न संख्याओं को प्रदर्शित करने के लिए सात मूल संकेतों का प्रयोग किया जाता है। ये संकेत निम्नानुसार हैं। संकेतों की तालिका को देखिए। रोमन सांख्यांक तैयार करने के कुछ नियम होते हैं। वे नियम हैं, यदि किसी संकेत की पुनरावृत्ति होती है तो उसके मान को जोड़ दिया जाता है।
संकेतों आई, एक्स, सी एवं एम की अधिकतम तीन बार पुनरावृत्ति की जा सकती है। संकेतों वी, एल एवं डी की पुनरावृत्ति नहीं की जा सकती है। यदि छोटे मान वाला कोई संकेत एक बड़े मान वाले संकेत के दाईं ओर जाता है तो बड़े मान में छोटे मान को जोड़ दिया जाता है। यदि छोटे मान वाला कोई संकेत एक बड़े मान वाले संकेत के बाईं ओर जाता है तो बड़े मान में से छोटे मान को घटा दिया जाता है। आत्ममूल्यांकन। वक्तव्यों के सामने विकल्पों में से सही उत्तर उठाकर रखिए। सारांश। आइए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएँ। बड़ी राशि का पता लगाने के लिए संख्या की तुलना की जा सकती है। संख्याओं को विभिन्न रूपों में लिखा जा सकता है। सांख्यांकन की भारतीय एवं अंतर्राष्ट्रीय पद्धति एवं उनके मध्य अंतर। एक पूर्ण संख्या के निकटतम तक एक संख्या का सन्निकटन कैसे करते हैं? सन्निकटन का उपयोग करते हुए योगफल, व्यवकलन, गुणनफल का आकलन, कोष्ठकों के प्रयोग से गणना को सरल कैसे करते हैं? रोमन संख्यांकन।